नमस्कार दोस्तों। दोस्तों रीट परीक्षा है उसको 25 अप्रैल को ही आयोजित करवाने की मांग की गई है दोस्तों। दोस्तों लगातार आप सुनते आ रहे हैं और देखते आ रहे हैं कि रीट परीक्षा तिथि है उसको स्थगित या उसको आगे बढ़ाने की मांग की जा रही थी, लेकिन दोस्तों अब रीट परीक्षा तिथि है उसको 25 अप्रैल को ही आयोजित करवाने की मांग की गई है दोस्तों। दोस्तों आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ YouTube channel Kuchaman online classes पर। दोस्तों अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, और दोस्तों रीट से रिलेटेड हर खबर सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों हम बात कर रहे हैं रीट परीक्षा की। दोस्तों रीट परीक्षा है जो 25 अप्रैल को होने वाली है और इसको लेकर जैन समाज लगातार मांग कर रहा है कि 25 अप्रैल को रीट परीक्षा ना करवाई जाए, इसको आगे बढ़ाया जाए। लेकिन दोस्तों अब जो बेरोजगार संघ है उसके अध्यक्ष है उपेन यादव, उन्होंने मांग की है कि रीट परीक्षा है इसको 25 अप्रैल को ही करवाई जाए। दोस्तों क्या कहा उपेन यादव ने और क्या उन्होंने मुख्यमंत्री के नाम पत्र लिखा है, उसकी संपूर्ण जानकारी मैं आपके सामने लेकर आया हूं। दोस्तों दोस्तों रीट परीक्षा 25 अप्रैल को ही आयोजित करवाने की मांग की है। दोस्तों आगे देखते हैं न्यूज, संपूर्ण न्यूज क्या है। दोस्तों राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ ने रीट की परीक्षा को आयोजित 25 अप्रैल को ही करवाए जाने की मांग की है। महासंघ के प्रदेशाध्यक्ष उपेन यादव ने कहा है कि पिछले कई दिनों से परीक्षा के आयोजन की तिथि बदलने की मांग बदल बदले जाने की मांग की जा रही है। जैन समाज ने तिथि बदले जाने की मांग की है, साथ ही विधानसभा में भी ये मुद्दा उठ चुका है, लेकिन पिछले दो साल से करीब चौदह लाख बेरोजगार परीक्षा का कर रहे हैं इंतजार। ऐसे में परीक्षा तिथि आगे बढ़ाने से बेरोजगारों में निराशा व्याप्त हो सकती है या निराश जो बेरोजगार है वो अगर 25 अप्रैल से परीक्षा की तिथि को आगे बढ़ाया जाता है तो ऐसे में जो कम से कम चौदह लाख अभ्यर्थी है जो रीट की तैयारी कर रहे हैं उनके अंदर एक निराशा उत्पन्न हो सकती है कि REET exam जो पीछे भी तीन बार में डेट दी जा चुकी है और उसको आगे बढ़ाया जा चुका है, तो ऐसे में रीट परीक्षा कब होगी, इसको लेकर उनके अंदर एक निराशा की भावना है वो उत्पन्न हो सकती है। आगे क्या कहा है, ऐसे में सरकार को परीक्षा की तिथि में बदलाव नहीं करना चाहिए। गौरतलब है कि राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा फॉर्म भरने की आखिरी तारीख नज़दीक है। दरअसल 20 फरवरी के बाद पर, बाद परीक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया खत्म हो जाएगी। तो आप सभी को पता है कि अंतिम दिनांक है वो है 20 फरवरी और 20 के बाद आपको 21 से 25 तारीख जो 25 फरवरी है उसके मध्य आप 4 या 5 दिन है वो अपने फॉर्म में अगर कोई गलती हुई है तो उसको सुधार कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो हम देख लेकर चले तो 25 जो फरवरी है वो अंतिम डेट है हमारे फॉर्मों की। आगे और बात करते हैं, वहीं परीक्षा शुल्क, परीक्षा का शुल्क जमा कराने की आखिरी तारीख 19 फरवरी है, इसलिए जो भी उम्मीदवार इस परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं और अभी तक ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाए हैं वो फटाफट आवेदन कर दें, क्योंकि इसके बाद आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। बता दें कि परीक्षा का आयोजन कराने वाले Rajasthan board of secondary education ने हाल ही में परीक्षा फॉर्म भरने के लिए लास्ट डेट को आगे बढ़ाया था। बोर्ड की ओर से जारी बोर्ड की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार बीएड और डीएलएड परीक्षा पास करने वाले उम्मीदवार दो सौ रुपये का आवेदन शुल्क का भुगतान करके 19 फरवरी 2021 तक लेवल वन में परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। वहीं परीक्षा के परीक्षा के लिए करेक्शन विंडो 22 फरवरी से 25 फरवरी 2021 तक खुल जाएंगे। तो दोस्तों ये भी एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत सारे साथियों के फॉर्म में कुछ ना कुछ मिस्टेक हुई है। तो 22 फरवरी से 25 फरवरी के मध्य आप अपने फॉर्म के अंदर करेक्शन कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीदवार इसके बाद आवेदन पत्र में जरूरी बदलाव कर सकते हैं। परीक्षा का आयोजन 25 अप्रैल 2021 को किया जाएगा। वहीं कक्षा एक से पाँच के शिक्षकों के लिए लेवल वन की परीक्षा ढाई अपराह्न यानी ढाई बजे से पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। और बात करें लेवल सेकंड की तो वो की जाएगी दस बजे से हमारे साढ़े बारह बजे तक। तो दोस्तों जो रीट परीक्षा है इसकी तिथि है उसको परिवर्तन ना किया जाए, ऐसी मांग की है बेरोजगार जो संघ है उसके प्रदेशाध्यक्ष है उपेन यादव ने। दोस्तों रीट परीक्षा तिथि 25 अप्रैल को हो रही है और 25 अप्रैल के दिन ही क्या पड़ती है, महावीर जयंती। ऐसे में जैन समाज है जो रेगुलर ये मांग कर रहा था कि रीट परीक्षा की तिथि में परिवर्तन किया जाए, इसको आगे बढ़ाया जाए, 24 या 26 अप्रैल को करवा ले, लेकिन 25 अप्रैल को जैन समाज का जो प्रमुख त्यौहार है उस दिन रीट परीक्षा को ना करवाया जाए। ऐसी स्थिति में अगर 25 अप्रैल को reet exam होती है तो जैन समाज से जुड़े बहुत सारे विद्यार्थी रीट परीक्षा से वंचित रह सकते हैं। एक उनके घर पे त्यौहार रहेगा, दूसरे दिन उसी दिन उनके रहेगी reet exam, तो उनकी तैयारी पर इफेक्ट पड़ता है और वो reet exam अटेंड नहीं कर पाते हैं बहुत सारे। तो ऐसी स्थिति में सरकार से उन्होंने मांग की थी कि रीट परीक्षा तिथि 25 अप्रैल को ना करवा कर किसी अन्य तारीख को रीट परीक्षा का आयोजन करवाया जाए। लेकिन बेरोजगार संघ के अध्यक्ष है उपेन यादव, उन्होंने कहा है कि रीट परीक्षा को है 25 अप्रैल को ही क्या करवाया जाए, आयोजित करवाया जाए, क्योंकि एक है जो लगभग तीन या साढ़े तीन साल बाद रीट भर्ती है वो आई है। ऐसे में कम से कम चौदह लाख अभ्यर्थी है जो रीट भर्ती का इंतजार कर रहे थे, उनके सामने अब एक ये मौका है। अगर रीट परीक्षा तिथि में अगर परिवर्तन किया जाता है तो जिस प्रकार हमने देखा है कि पिछली तीन बार रीट परीक्षा तिथि में परिवर्तन किया जा चुका है, ये चौथी तिथि है रीट की, अगर इसी में भी परिवर्तन किया जाएगा तो फिर जो विद्यार्थी है चौदह लाख, उनके अंदर एक निराशा की भावना उत्पन्न हो जाएगी। जिस प्रकार वो बार बार देख रहे हैं कि रीट परीक्षा रीट परीक्षा तिथि में बार बार परिवर्तन हो रहे हैं, तो ऐसे में उनमें ये निराशा हो जाएगी कि ये रीट परीक्षा है वो होगी कब। रेगुलर उसके अंदर परिवर्तन किए जा रहे हैं, तो इसलिए अगर उपेन्द्र यादव ने मांग की है कि रीट परीक्षा 25 अप्रैल को ही आयोजित करवाई जाए। तो दोस्तों आप अपनी राय जरूर दें कि रीट परीक्षा 25 अप्रैल को करवाई जाए या इसके अंदर है परिवर्तन करवाया जाए। सभी साथी कमेंट करके ज़रूर अपनी राय दें। और दोस्तों आपसे फिर एक अनुरोध, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर ज़रूर करें और पहली बार मेरे चैनल पर आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।